Today we are going to start new chapter, chapter 11, Life in Water. Water के अंदर लाइफ। स्टूडेंट 11 चैप्टर है, इससे पहले के सारे चैप्टर मैं अपलोड कर चुका हूँ। आपको अगर इसे आगे के चैप्टर देखने हो, अगर वीडियो नहीं मिलता है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, आप सारे चैप्टरों का लिंक दे दूंगा, उसमें आप लिंक से ओपन करके किसी भी वीडियो को देख सकते हो। जैसे Chapter 12 आया तो उसका अगर आपको नहीं मिलता है तो इस वीडियो के लिंक में मैं आपको उसका वीडियो दे दूंगा, तो आप उस पर क्लिक करके आगे वीडियो देख सकते हो। और स्टूडेंट वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट किया करो। तो चैप्टर स्टार्ट करते हैं। We see man, many kinds of plants and animals around us. We see, हम देखते हैं, many kinds, कई तरह के plants and animals around us, अपने चारों तरफ कई तरह के प्लांट और एनिमल को अपन देखते हैं। Some of them are found on land and some are in water. इनमें से कुछ पानी पे मिलते हैं और कुछ लैंड पे पाए जाते हैं। Some of the plants and animals on the earth are found in hills. इनमें से कुछ जो अर्थ पे मिलते हैं वो पहाड़ों पे पाए जाते हैं, हिल्स पे पाए जाते हैं। Some plants and some in desert, कुछ सॉरी प्लेन है, सम ऑन प्लेन, कुछ प्लेन पे पाए जाते हैं, जैसे समतल भूमि हो उसको प्लेन बोलते हैं, एंड सम ऑफ डेजर्ट, कोई रेगिस्तान में पाए जाते हैं। देखो <clears throat> अपने जो चारों तरफ प्लांट्स और एनिमल को अपन देखते हैं उनमें से कुछ तो पानी में पाए जाते हैं और कुछ लैंड पे पाए जाते हैं। जो लैंड पे पाए जाते हैं उनमें देखो कोई पहाड़ों पे होगा, कोई प्लांट पहाड़ों पे रहता है, एनिमल भी रहता है, कुछ प्लेन पे हैं, कई डेजर्ट में रेगिस्तान में हैं। Environment at these place is different due to difference in winter, summer and rainy season. अलग अलग जगह आप देखोगे तो एनवायरनमेंट भी अलग अलग मिलेगा, क्योंकि देखो विंटर, समर और रेनी सीजन भी अलग अलग होते हैं, तो इस प्रकार एनवायरनमेंट भी आपको डिफरेंट मिलेगा। Which animal have you seen living in water? कौन से एनिमल आप पानी में रहते हुए देखते हो? तो देखो पानी में फिश है, क्रोकोडाइल है, टॉर्टवाइज है, स्नेक है, ईटीसी पानी में रहते हैं। See the following picture carefully. देखो ये फिश है, क्रोकोडाइल है, ये टॉर्टवाइज है, ये लोटस है, जो कहाँ रहते हैं? एनिमल और प्लांट जो वाटर में रहते हैं। Discuss and tell which animal are seen in the picture. इस पिक्चर में कौन से एनिमल दिखाई दे रहे हैं? देखो टॉर्टवाइज दिखाई दे रहा है, फिश दिखाई दे रही है, क्रोकोडाइल दिखाई दे रहा है। Which of these animal live only in water? इनमें से कौन से है ओनली वाटर में रहता है? देखो फिश है ओनली पानी में रहती है, क्रोकोडाइल भी बाहर रह सकता है, टॉर्टवाइज भी रहता है, फिश ओनली वाटर में रहती है। Which plants are seen in the picture? इस प्लांट, इसमें को पिक्चर में कौन सा प्लांट है? लोटस का प्लांट दिखाई दे रहा है, देखो ये रहा।
Which plant are found on land and which plant are found in water. कौन से प्लांट हैं जो लैंड पे पाए जाते हैं? देखो लैंड पे पाए जाने वाले होते हैं, जैसे नीम लिख सकते हो आप, और भी तुलसी वगैरह कोई भी प्लांट लिख सकते हो, लेकिन वाटर में पाए जाने वाले होते हैं लोटस पाया जाता है, वाटर लिली होता है, ये वाटर में पाए जाते हैं। Find out and write down. Make a list of aquatic animals. Aquatic animals मतलब जलीय जीव बोलते हैं। देखो क्रोकोडाइल है, स्नेक है, फिश है, क्रेब है, टोटवाइज है, ये सब एक्वेटिक। एक्वेटिक मतलब होता है जलीय जीव। Some plant are found in water, make a list of such aquatic plants. Aquatic plants है, वाटर लिली है, लोटस है, जलकुंभी है, ये वाटर में पाए जाते हैं प्लांट्स। और एनिमल वाटर वाले पूछे तो क्रोकोडाइल, स्नेक, फिश वगैरह, क्योंकि वाटर का स्नेक भी होता है स्टूडेंट्स, क्रेब, टोटवाइज, ये लिख सकते हो। Think and tell. Due to what reason some animal and plant are able to live in water. किस कारण से कुछ एनिमल और प्लांट हैं वो वाटर में रह सकते हैं, इसका आंसर अभी आगे मिल जाएगा आपको। देखो how they live in water, देखो वाटर में कैसे रह सकते हैं। The effect of its environment is clearly, clearly seen on the structure and functions of every animal and plant. देखो एनवायरनमेंट का इफेक्ट है हर एनिमल और प्लांट पे क्लियरली दिखाई देता है। कैसे दिखाई देता है देखो, due to their particular physical features animals and plants are able to live in particular environment. कोई भी एनिमल या प्लांट किसी स्पेशल एनवायरनमेंट में रहता है तो उस एनवायरनमेंट के अनुकूल या अडेप्टेशन पाया जाता है उसके अंदर। अडेप्टेशन मतलब अनुकूलन, उस एनवायरनमेंट में रहने लायक कुछ स्पेशल चीज़ें पाई जाती है। जैसे अपन कैमल की बात करें तो वो डेजर्ट में पाया जाता है, तो उसमें डेजर्ट में पाए जाने के हिसाब से कुछ ऐसे चीज़ें पाई जाती है जो डेजर्ट में वो आराम से रह सकता है। For example a bear is found icy region. एक देखो पोलर बियर होता है वो आइसी रीजन, बर्फ वाले रीजन पे पाया जाता है। Its body has thick fur which protect its from cold. क्यों पाया जाता है? देखो इसकी स्पेशल स्ट्रक्चर क्या हो सकती है इसके अंदर। देखो इसके बॉडी के ऊपर बड़े बड़े बाल पाए जाते हैं, थिक बाल पाए जाते हैं जो उसे कोल्ड से बचाते हैं, क्योंकि आइस में तो ठंड है तो उसको ठंड लगेगी, तो बाल बड़े हैं तो उसको ठंड नहीं लगेगी। तो देखो स्पेशल करेक्टर है ना इसके अंदर इसका। In the same way aquatic animals can live only in water. Aquatic animal होते हैं वो सिर्फ वाटर में रह सकते हैं due to their particular physical structure. उनकी फिजिकल स्ट्रक्चर कुछ स्पेशल होती है, क्योंकि आप देखोगे शिप की स्ट्रक्चर एक बोट जैसी होती है। We might have seen that when we play in water, a work in water for a long time, skin of our finger gets shrunk. देखो मछलियां वगैरह हैं, फिश वगैरह आप लगातार पानी में रहती है हमेशा ही, लेकिन आप पानी में नहीं रह सकते हैं, हम पानी में नहीं रह सकते हैं, क्योंकि आप लगातार पानी में रहोगे तो आप देखोगे अपने हाथों की आपकी स्किन है वो श्रंक हो जाती है, सिकुड़ जाती है। आपने कभी पानी में लगातार काम करते हो तो आपने देखा होगा हाथों की अंगुलियां हैं, उसकी स्किन है वो सिकुड़ जाती है।
While this doesn't happen with aquatic animal, लेकिन एनिमल जो पानी में रहते हैं उनके साथ ऐसा नहीं होता है। Do you know water animals are often a special concern of conservationist because of the fragility of their environment. Water animals are subject to pressure from the overfishing, marine pollution and climate change. देखो वाटर के अंदर रहने वाले जो जीव हैं वो आजकल पोल्यूशन से इफेक्टेड हो रहे हैं। देखो discuss and tell, fish live in water, how does it breathe. Fish पानी में रहती है तो ये ब्रीथ कैसे करती है? Fish breathe with their gills. इसके ऊपर देखो गिल्स जैसी स्ट्रक्चर पाई जाती है, उससे ये श्वास लेती है। Animals living on land such as dog, cow, buffalo keep their mouth out of water when they are in the water. Why? अगर आपने कभी देखा होगा पानी में बफेलो, डॉग, काउ वगैरह जब पानी में जाते हैं तो अपना माउथ ऊपर की तरफ रखते हैं हमेशा, ताकि वो पानी से सांस ले सके, रेस्पायर कर सके। Dog, cow, buffalo can not respire in water, क्योंकि पानी के अंदर रेस्पायर नहीं कर सकते, उसको सांस लेने के लिए मुंह अपना माउथ बाहर रखना पड़ता है। Draw structure of fish in your notebook. Find out and tell how is a fish able to live safely in water. Fish है वो वाटर के अंदर सेफली कैसे रह पाती है? Fish can breathe in deep water, वो आराम से डीप वाटर में भी ब्रीथ कर सकती है और पानी में रह सकती है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। How does its particular physical structure protect it? कैसी फिजिकल स्ट्रक्चर होती है इन सब की? तो देखो boat like shape protect them, इनके अंदर बोट लाइक शेप पाई जाती है जो इनको प्रोटेक्ट करने का काम करती है। देखो next, physical features of animals and plants are according to the environment they live in. Physical features होते हैं वो एनिमल और प्लांट में एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग होते हैं। This is called adaptation to climate. इसको अपन क्या बोलते हैं? एडेप्टेशन ऑफ बोलते हैं क्लाइमेट। मतलब क्लाइमेट एनवायरनमेंट होता है, क्लाइमेट होता है, उसके अनुसार उनमें अनुकूलन पाया जाता है। अनुकूलन का मतलब होता है जो एनवायरनमेंट है उसके अंदर स्पेशल जो करेक्टर पाए जाते हैं उनको अपन एडेप्टेशन बोलते हैं। You might have seen green moss present at the place where water gets locked around. आपने कभी ग्रीन मॉस देखा होगा जहां पानी इकट्ठा होता है, पानी कई दिनों से इकट्ठा है आपके आसपास, तो उसमें देखा होगा ग्रीन शैवाल जैसी structure. Do this, scratch off a bring some moss from the place where water gets locked in your school. Take a magnifying glass from your science lab and examine the moss throughout it. In fact, moss is also tiny plants which grow in water only. Moss को आप अगर डिटेल में स्टडी करोगे तो आपको पता आगे क्लासों में आप जानोगे कि ये मोस ये शैवाल होते हैं वो प्लांट ही होते हैं क्योंकि ग्रीन कलर के हैं और वो फोटोसिंथेसिस का काम करते हैं।
Think and tell at which place does moss grow. Moss कहाँ ग्रो करते हैं? Moss is found where the water remains accumulated. जहाँ पानी इकट्ठा होता है वहाँ मॉस ग्रोथ करते हैं। What would happens if aquatic plant are taken out of water. आप एक्वेटिक प्लांट को वाटर से बाहर लगाने की कोशिश करोगे, बाहर रखोगे तो वो क्या होगा? They will die. वो क्या हो जाएंगे? वो डाई हो जाएंगे, किल हो जाएंगे, मर जाएंगे। They what would happen if the plants growing on land are kept in water. क्या आप जो प्लांट हैं जो लैंड पे ग्रो करते हैं उनको आप पानी में रख सकते हो? नहीं, वो पानी में सड़ जाएंगे, खराब हो जाएंगे। These plant will decay and die. तो इसका मतलब क्या हुआ स्टूडेंट कि जो चीज़ें जहाँ पे है वो उसी के अनुसार उनमें अनुकूलन है, अडेप्टेशन है, दूसरी जगह वो सर्वाइव नहीं कर सकती है। Why do aquatic plant don't get rotten in water? Aquatic plant होते हैं वो क्यों खराब नहीं होते हैं पानी के अंदर? Due to their special physical characteristic के कारण वो पानी में खराब नहीं होते हैं। नेक्स्ट है you might have seen a pond. आपने एक तालाब देखा होगा। There are several kinds of plants present in its water. उस पॉन्ड के अंदर आपने देखा कई तरह के प्लांट्स पाए जाते हैं, प्लांट्स के अंदर जो वाटर में ग्रो करते हैं plant. Some of these plants are submerge in water. उसमें से कुछ तो सबमर्ज होते हैं, पानी के अंदर होते हैं। Some plants are half submerge. कई देखो कुछ प्लांट पूरे सबमर्ज होते हैं, कई हाफ सबमर्ज होते हैं, पानी में आधे डूबे होते हैं, कई पूरे डूबे होते हैं। But their leaves keep on floating on water. लेकिन उन प्लांट्स की लीफ होती है वो पानी के ऊपर तैरती रहती है, पानी के साथ तैरती रहती है। Some plants also grow in floating water too while some other grow in still stagnant water. कुछ प्लांट बहते हुए पानी में भी ग्रो करते हैं और कुछ रुके हुए पानी, स्टेगनेंट वाटर होता है, रुका हुआ पानी, उसमें ग्रो करते हैं। देखो discussion tell, see the aquatic plant around you and tell that how do the leaves of those. अपने चारों तरफ एक्वेटिक प्लांट को देखा है तो उसकी लीव कैसी होती है? देखो हाँ देखा है अपन ने, तो जलकुंभी हो सकता है इसका एग्जाम्पल। जलकुंभी is a completely submerge in water. जलकुंभी कंप्लीटली सबमर्ज पानी में डूबा होता है plant. And the leaves are round and green in colour. उनकी लीव्स होती है वो राउंड होती है और ग्रीन कलर में होती है। How do the leaves of the some those plants partially submerge in water look like? Partially जो आधे डूबे होते हैं उनकी स्ट्रक्चर कैसी होती है लीफ की? तो उनकी लीफ की स्ट्रक्चर रिबन जैसी होती है, रिबन मतलब फीता। How do plants present on the surface of water look like? Surface पे रहते हैं वो कैसे दिखाई देते हैं? लुक लाइक ब्रॉड, चौड़े, ऑयली, ऑयल की तरह है, चिकने एंड फ्रेश, फ्लेशी, मासल मोट, एक तरह से फ्लेशी होते हैं। Why are the leaves of the lotus flower broad? Lotus flower की लीफ ब्रॉड चौड़ी क्यों होती है? To give support to the lotus flower to float on the water. Plant को, लोटस प्लांट को सपोर्ट देने के लिए लीफ उसकी चौड़ी होती है। Why are the leaves of plant growing in flowing water as Thin as a ribbon. Why are the leaves of plant growing in flowing water? जो बहता हुआ पानी है उसकी, उस प्लांट की पत्तियां हैं वो रिबन के जैसी क्यों होती है, चौड़ी क्यों नहीं होती? क्योंकि बहते हुए पानी में अगर लीफ चौड़ी होगी तो वो टूट जाएगी, रिबन की जैसे छोटी होगी तो वो टूटेगी नहीं जल्दी से। The plant do not allow the flowing water on the leaves, फिर वो लीव्स के साथ बहते हुए पानी में ग्रो नहीं कर सकते। Look at the above picture and tell which aquatic plant has been shown in the above picture. तो देखो ये जलकुंभी है, इसका साइंस की लैंग्वेज में साइंटिफिक या बॉटनिकल नेम बोले तो पिस्टिया स्टार्टियोड्स है। Discuss and tell what would happen if the whole pond is covered by Pistia stratiotes या जलकुंभी। अगर पूरा पॉन्ड, पूरे पॉन्ड के ऊपर जलकुंभी ग्रोथ कर जाए तो क्या होगा? तो जलकुंभी पूरे प्लांट पे ग्रोथ कर जाए तो, तो क्या होगा? No more water can be seen and other aquatic animals and plants will face problem. ऊपर पूरे पे अगर जलकुंभी आ जाएगी स्टूडेंट तो फिर वाटर नहीं रहेगा और उधर जो नीचे एनिमल्स रहते हैं उनको प्रॉब्लम हो जाएगी। What difficulties would arise for other aquatic plant and animals of Pistia starvation is grow much? ज़्यादा अगर जलकुंभी ग्रोथ कर जाएगी तो और एक्वेटिक प्लांट और एनिमल को क्या प्रॉब्लम होगी? Due to the excessive presence of the jalkumbhi plant sun rays can not reach deep into the water. तो नीचे तक सन रेज नहीं जाएगी और अदर प्लांट हैं उनकी ग्रोथ कम हो जाएगी। Now you might have understood that Pistia stratiotes which grow naturally in ponds and lakes spread very fastly and cover the whole pond completely. This has to be re- removed from time to time. Pond या रिवर के अंदर पॉन्ड वगैरह होते हैं या लेक वगैरह होती है तो उसके अंदर ये जलकुंभी बहुत तेज़ी से ग्रो करती है और बहुत ही तेज़ी से ऊपर फैल जाती है, तो इसको समय समय पे हटाया जाता है उसकी सरफेस से। अब देखो chapter recall, write the name of any two aquatic animal, fish और tortoise. Write the name of any two aquatic plants, lotus, jalkumbhi. Have a look at any pond or bawdi around you and make a list with the help of your teacher of aquatic animal and plants which are found in. Aquatic animal, fish, tortoise, aquatic plant, कुमुदनी हो सकता है, जलकुंभी हो सकता है, मॉस हो सकता है, लोटस हो सकता है। Water flow from down side towards up side, true और फॉल्स? फॉल्स है, क्योंकि down side towards up side की तरफ नहीं जाता, अप साइड डाउन की तरफ आता है। Mosquitoes are born in stagnant water, true है। Out of the following plant prepare separate list for plants found in water and plants found in land. देखो इनके अंदर बनाना है तो मैंने लिस्ट आपको बना रखी है। प्लांट वाटर में जलकुंभी, लोटस, वाटर चेस्टनट, मॉस, कुमुदनी, मैरीगोल्ड है, ये लैंड पे पाए जाते हैं। नीम, रोज, मैंगो और खेजड़ी।
Sunflower is a plant which grow in on land. Polar bear have thick fur which save the from extreme winter. तो स्टूडेंट ये यहाँ पे चैप्टर कंप्लीट होता है आपका, और मैंने चैप्टर के सारे आंसर भी कंप्लीट करवा दिए हैं। तो आपको अदर चैप्टर देखने हो इसके आगे तो इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना, आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप अदर चैप्टर देख सकते हो। और वैसे मैंने सारे चैप्टर अपलोड कर रखे हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स। और चैप्टर सॉरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना स्टूडेंट्स। तो थैंक्स।